हेलो फ्रेंड्स, आप देख रहे हैं Technical Hindi Guruji. फ्रेंड्स, ये वीडियो आपके लिए बहुत ज़्यादा इंपॉर्टेंट रहने वाली है। जी हाँ फ्रेंड्स, आज की इस वीडियो में मैं आपको कुछ ऐसी नॉलेज शेयर करने वाला हूँ जिसमें आप नीट क्वालिफाई करने में आपके लिए बहुत ज़्यादा हेल्पफुल रहेगी, बहुत ज़्यादा हेल्पफुल रहेगी। साथ ही नीट के एप्लीकेशन फॉर्म कब तक आ सकते हैं उसके बारे में भी डिस्कस करूंगा, कुछ और नॉलेज शेयर करूंगा जो आपके एप्लीकेशन फॉर्म में बहुत ज़्यादा ज़रूरी रहती है। मैं आपको बता दूं फ्रेंड्स कि मैंने ये देखा है, मैंने ये एनालाइज किया है कि मेरी वीडियो के नीचे बहुत ज़्यादा ऐसे कमेंट्स आते हैं जो मैं इस वीडियो में आपको क्लियर करने वाला हूं। और मैंने यूट्यूब चैनल पर जाकर भी देखा है कि जो अदर यूट्यूबर हैं उनके कमेंट बॉक्स में मोस्टली ऑफ क्वेश्चंस यही रहता है जो मैं इस वीडियो में आपको क्लियर करने वाला हूं। तो मैंने सोचा एक सेपरेट वीडियो बनाकर आपको इसकी नॉलेज शेयर कर दी जाए और आपको बता दिया जाए इसका फाइनल आंसर क्या हो सकता है, राइट। तो फ्रेंड्स, ये वीडियो आपके लिए इंपॉर्टेंट है। देखिएगा, एप्लीकेशन फॉर्म की बात करूँ तो अभी आपके एप्लीकेशन फॉर्म नहीं आए हैं, लेकिन अगर मैं प्रीवियस की बात करता हूँ लास्ट ईयर के दो तीन साल, तो उम्मीद थी कि जनवरी के सेकंड वीक तक आपके एप्लीकेशन फॉर्म भी आ जाते थे, लेकिन अभी तक एप्लीकेशन फॉर्म नहीं आया हुआ है। ठीक है, तो आप लोग परेशान मत होइएगा, ऐसा नहीं कि एप्लीकेशन फॉर्म आएगा आपको पता नहीं चलेगा। ठीक है, आप मेरे यूट्यूब चैनल पर सब्सक्राइब करके रखे हैं, ठीक है, जैसे ही फॉर्म आता है मैं आपको इन्फॉर्म करूंगा, या आप किसी अदर यूट्यूबर को फॉलो करते हैं तो वहां वो वीडियो प्रोवाइड कराएगा। ठीक है, वो बात एक अलग है कि कोई लेट प्रोवाइड कराए, कोई जल्दी प्रोवाइड करा दे। ठीक है, मेरी कोशिश रहती है कि जैसे ही कोई एप्लीकेशन फॉर्म या कोई नोटिस आए तो तुरंत के तुरंत आपको सबसे पहले यूट्यूब पर अपडेट किया जाए। इसके लिए मेरी ये कोशिश रहती है। अगर आप चाहते हैं कि सबसे पहले अपडेट मेरे थ्रू आपको मिले तो चैनल को सब्सक्राइब करना होगा। चैनल को सब्सक्राइब करके बेल आइकन को प्रेस कर लें, जिससे मैं वीडियो अपलोड करूं तो उसका नोटिफिकेशन आपको पहुंच सके। ठीक है, और एप्लीकेशन फॉर्म आएगा तो उसका मतलब ये नहीं कि आपको पता नहीं चलेगा, बिल्कुल पता चलेगा आपको। ऐसा नहीं कि कोई जाकर के किसी के कान में कह दे कि भाई उस बंदे को मत बताना एप्लीकेशन फॉर्म आ गया है, ठीक है, वो भर नहीं पाएगा, ऐसा कुछ नहीं है, सबको पता चल जाता है। ठीक है, क्योंकि आपको पता है कि नीट के एग्जाम एक बहुत बड़ा लेवल का एग्जाम होता है इंडिया के अंदर, बहुत ज़्यादा बच्चे उसमें पार्टिसिपेट करते हैं। ठीक है, तो मैं आपको बता दूं कि आपका एप्लीकेशन फॉर्म जो आने वाला है वो आपका लास्ट वीक में आ जाएगा, जनवरी की फरवरी के फर्स्ट वीक में आपका एप्लीकेशन फॉर्म आ जाएगा और पूरी फरवरी आपके एप्लीकेशन फॉर्म भरे जाएंगे, क्योंकि सात मई को आपका एग्जाम भी होना है नीट का। ठीक है, अभी जो फिलहाल डेट एन टी ए ने रिलीज की है उसके अकॉर्डिंगली। ठीक है, तो आप लोग चैनल को सब्सक्राइब कर लें, जिससे मैं जो वीडियो अपलोड करूं तो आपको सबसे पहले इन्फॉर्मेशन मिल सके। अपने दोस्तों के साथ भी इस वीडियो को शेयर करना और टेलीग्राम को ज्वाइन कर लेना, लिंक डिस्क्रिप्शन में है, या सर्च कर लीजिएगा टेलीग्राम पर Technical Hindi Guruji, जो अपडेट रहते हैं वीडियो नहीं दे पाता हूं तो वहां आपको इन्फॉर्म कर देता हूं। ठीक है, तो कुछ क्वेश्चंस रहते हैं कॉमन। पहला क्वेश्चन तो आपका एप्लीकेशन फॉर्म का होगा कि कब तक आ सकता है। दूसरा क्वेश्चन मैंने देखा है कि दूसरा क्वेश्चन रहता है कि सर एलिजिबिलिटी क्राइटेरिया को लेकर बहुत स्टूडेंट्स का एक कॉमन क्वेश्चन है कि सर एलिजिबिलिटी क्राइटेरिया क्या होनी चाहिए, क्योंकि नए बच्चे उनको नहीं पता होता है कि भाई आ, कितनी परसेंटेज हमको चाहिए होती है ट्वेल्थ में। ठीक है, सबसे पहली बात है कि एलिजिबिलिटी क्राइटेरिया में आपको ट्वेल्थ पास होना जरूरी है। ट्वेल्थ आप पी सी बी मतलब फिजिक्स केमिस्ट्री बायोलॉजी से क्वालिफाई होने चाहिए, पास होनी चाहिए। मतलब यह है कि इतना तो कॉमन सेंस लगा ही सकते हो कि जो बच्चा फेल है तो वो तो पास एलिजिबल नहीं है, लेकिन आपकी मार्कशीट पर आपका पास लिखा होना चाहिए, आप एलिजिबल है। अब बात आती है कि सर परसेंटेज कितनी होनी चाहिए, क्योंकि परसेंटेज लेकर कंफ्यूजन रहता है कि सर परसेंटेज कितनी होनी चाहिए, ठीक है। परसेंटेज के लिए बात करता हूँ तो जनरल कैटेगरी के लिए फिफ्टी परसेंट होनी चाहिए आपकी बायोलॉजी क्या बोलते हैं आपकी ट्वेल्थ में। साथ ही अगर मैं बात करता हूँ S C S T O B C के लिए तो फोर्टी परसेंट आपकी उसमें होनी चाहिए, तो आप इसके लिए एलिजिबल रहेंगे नीट के एग्जाम के लिए, राइट। साथ ही आगे मैं बात करता हूँ, ये तो रही आपकी फिजिक्स केमिस्ट्री बायोलॉजी, लेकिन आपके पास अगर मैथ है तो आप उम्मीद ना करें कि आप नीट का एग्जाम दे सकते हैं, ठीक है। अब सबसे बड़ा कंफ्यूजन कि सर एज लिमिट क्या होनी चाहिए। एज लिमिट को लेकर के मिनिमम एज जो होनी चाहिए आपकी वो सत्रह साल होनी चाहिए। अब बच्चा कहता है कि सर मैं इस तारीख को जन्म हुआ था, मेरा ये डेट ऑफ बर्थ है, मैं क्या एलिजिबल हूँ कि नहीं। अरे यार कुछ नहीं, देखो एक जब भी कोई वैकेंसीज आती हैं, जब भी कोई कॉम्पिटिशन एग्जाम का फॉर्म आता है तो एक एज लिमिट में एक डेट मेंशन हो रखी होती है कि भाई आपका जो डेट है, आपकी जो एज है, इस डेट तक इतनी हो जानी चाहिए, राइट। जैसे नीट के एग्जाम में सत्रह साल मांगेगा, कम से कम आपकी एज सत्रह साल होनी चाहिए, और सत्रह साल से आपका एक दिन भी कम है ना तो आप भूल जाइए नीट की प्रिपरेशन, नीट का एग्जाम देना, ठीक है। तो आपके लिए एक अच्छा मौका है कि आप नेक्स्ट ईयर की प्रिपरेशन करें, बेहतर प्रिपरेशन कर सकते हैं और बेहतर मार्क्स ला करके बेहतर कॉलेज ले सकते हैं, ठीक है, अगर आपके पास समय है तब, ठीक है। ये तो आपके हाथ में है नहीं कि भाई हमारी एज कम है हम फॉर्म नहीं डाल पाए। अरे नहीं डाल पाए तो प्रिपरेशन करो ना, आपके पास तो बहुत अच्छा मौका है, ठीक है। तो आपके लिए सत्रह साल होनी चाहिए। एक डेट दी रखी होती है एप्लीकेशन फॉर्म में कि भाई इस डेट तक आपकी एज इतनी हो जानी चाहिए, मतलब सत्रह हो जानी चाहिए। और अगर मैक्सिमम एज की बात की जाए तो दो हज़ार बाईस में ये लागू हो चुका है कि कोई एज लिमिट इसमें नहीं है, मतलब जो सत्रह साल से लेकर आप चाहे चालीस वर्ष के हो, चाहे अट्ठाईस वर्ष के हो, चाहे साठ वर्ष को, आप फॉर्म को भर सकते हो, ठीक है। उसके बाद बात करता हूं यहाँ पर, ये बहुत इंपॉर्टेंट है, मुझे ऐसा लगा है कि ये दो क्वेश्चंस रहते हैं ना, बहुत ज़्यादा कॉमन क्वेश्चन और बहुत ज़्यादा छात्रों ने कमेंट में पूछे हैं अदर यूट्यूबर्स के, मेरे पास भी ये कमेंट बहुत बार आया हुआ है, इंस्टाग्राम पर भी बहुत बार कमेंट ये आया हुआ है, ठीक है। साथ ही मैं इसमें कुछ बायोलॉजी के दो बेटे चैप्टर आपको बताने वाला हूँ, ठीक है। और मुझे लगता है कि इसमें से सबसे ज़्यादा क्वेश्चन आपके नीट के एग्जाम में पूछे जाते हैं। अगर मैं बात करता हूँ, पहला चैप्टर आपका है वो जेनेटिक एंड एवोल्यूशन, जिसमें से कम से कम अठारह से बीस परसेंट क्वेश्चंस बनते हैं, ठीक है। उसके साथ साथ ह्यूमन फिजियोलॉजी, ह्यूमन फिजियोलॉजी में बीस परसेंट क्वेश्चन इसमें से बनता है। मतलब आपको मैंने अड़तीस परसेंट से लेकर के चालीस परसेंट तक आपको दो यूनिट बताया है, ह्यूमन फिजियोलॉजी और जेनेटिक एंड एवोल्यूशन। अगर ये दो चैप्टर आपके, दो यूनिट जो क्लियर हैं आपके, तो बहुत अच्छा स्कोर आप कर सकते हो, ठीक है। अगर आप नीट की प्रिपरेशन कर रहे हो तो इन दो यूनिट को क्लियर कर लें बहुत अच्छे से, ठीक है। जेनेटिक्स एवोल्यूशन, साथ ही आपका ह्यूमन फिजियोलॉजी, ठीक है, ये दो बहुत अच्छे से क्लियर कर लीजिएगा। इसमें आपके लिए बहुत इंपॉर्टेंट क्वेश्चंस रहते हैं, ठीक है, क्योंकि मैं जब भी रहता है तो मैं इस पर ज़्यादा फोकस कराता हूँ स्टूडेंट्स का, क्योंकि इससे बहुत ज़्यादा क्वेश्चन आते हैं। और आप प्रीवियस ईयर के कुछ पेपर देख लीजिएगा, आपको कम से कम दो से तीन चार क्वेश्चन रखे हुए बिल्कुल एजेक्ट मिलेंगे इसमें से, ठीक है। और मोस्टली ऑफ क्वेश्चंस इसी में से पूछे जाते हैं, ठीक है। इसमें ऐसा नहीं कि एक चैप्टर ही है, इसमें से ह्यूमन में जितने भी चैप्टर्स रहते हैं सभी कुछ इसमें इंक्लूडेड रहते हैं। जेनेटिक में जितने रहते हैं सभी कुछ इसमें रहते हैं जेनेटिक इवैल्यूएशन में, ठीक है। तो जो अपडेट रहेगा मैं आपको इन्फॉर्म करता रहूँगा। चैनल को सब्सक्राइब कर लें, नीट की सभी इन्फॉर्मेशन के लिए आप लोग चैनल को सब्सक्राइब जरूर कीजिएगा।